दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Photoshop में हम लोग किस तरीके से passport size photo को बनाते हैं और passport size photo बनाते समय हमें किन किन बातों का ध्यान देना होता है। जैसे कि हम फ़ोटो का साइज़ क्या रखें, जब हम लोग उसको किसी न्यू पेज में हम इसको लाएं तो उस पेज का साइज़ क्या होना चाहिए, कलर करेक्शन किस तरीके से करना है, तो सारी चीज़ें जो हम लोग आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे। तो चलिए हम लोग कंप्यूटर के स्क्रीन पे चलते हैं और हम लोग जानने की कोशिश करते हैं। तो मैंने यहाँ पे Photoshop को ओपन कर लिया है। Photoshop को ओपन करने के बाद में जो है हम यहाँ पे एक फ़ोटो को इंपोर्ट करेंगे। तो फ़ोटो को इंपोर्ट करने के लिए मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे ओपन का एक ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में मैं जो है एक फ़ोटो मैंने डेस्कटॉप पे सेव कर रखा है। मैं इस फ़ोटो को यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद में मैं इसको यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ठीक है, ओपन करने के बाद में जो है हम लोग इसमें मल्टीपल चेंजेस करेंगे। अभी अभी ये फ़िलहाल ओपन हो रहा है। तो जो मेरा फ़ोटो है यहाँ पे ओपन हो चुका है। सबसे पहले मैं इसका बैकग्राउंड चेंज करूँगा। बैकग्राउंड चेंज करने के बाद में जो है तब एक नया पेज लेंगे और उस पेज पे जो है हम इस फ़ोटो को वहाँ पे मूव करेंगे। तो यहाँ पे कुछ चेंजेस करने के लिए, जैसे कि मैंने आपको पिछले वाले वीडियोस में भी मैंने बताया है कि जो फ़ोटो होता है जब आप पहली बार उसको लोड करते हैं तो ये बैकग्राउंड लॉक होता है। इसको आप यहाँ से क्या करेंगे, अनलॉक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो अनलॉक हो जाएगा। और चूँकि ये आपका ओरिजिनल लेयर है तो आप इस लेयर पे कभी भी काम ना करें, इसका एक डुप्लीकेट बना लें। तो डुप्लीकेट बनाने के लिए हमें क्या करना होता है, राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डुप्लीकेट लेयर का, इस पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे नाम पूछा जा रहा है तो यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग नाम को डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे काम करता हूँ, यहाँ पे फ़िलहाल ओके कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो लेयर जीरो है इसका एक कॉपी यहाँ पे बन गया है। अब जो भी मैं चेंजेस करूँगा इस लेयर जीरो वाले पे ही मैं चेंजेस करूँगा। तो अब मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ से एक टूल लेता हूँ, सिलेक्शन टूल, और सिलेक्शन टूल का यूज़ करते हुए हम क्या करेंगे, इसको हम सिलेक्ट करेंगे और बैकग्राउंड को सबसे पहले हम यहाँ से हटाएंगे। तो देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन है क्विक सिलेक्शन टूल, ठीक है, मैं इस वाले पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद में मैं यहाँ पे सिलेक्शन का टूल यूज़ कर रहा हूँ। तो देखिए ये जो टूल है ना, ये टूल अगर आपका बैकग्राउंड मल्टीपल कलर्स के हैं तो फिर ये वाला टूल वहाँ पे काम नहीं करेगा, फिर आपको कोई दूसरा सिलेक्शन वहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा। चूँकि मेरा जो बैकग्राउंड कलर है लगभग लगभग जो है ज़्यादा उसमें डिफरेंट नहीं है, तो मैं ये वाला टूल यूज़ कर रहा हूँ जो मैंने अभी आपको बताया, क्विक सिलेक्शन टूल है ना। इस टूल का हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं और इस टूल का यूज़ करके मैं इसका जो बैकग्राउंड है वो मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। ये देखिए बैकग्राउंड जो है हमारा यहाँ पे अच्छे तरीके से सिलेक्ट हो गया है।
सिलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा फीदर का, इस पर क्लिक करना है और फीदर जो है यहाँ पे टू अप्लाई करना है। अब ये फीदर होता क्या है, देखिए चूँकि हम यहाँ पे बैकग्राउंड को जो है रिमूव करना चाह रहे हैं, तो बैकग्राउंड को रिमूव करते समय ये ना लगे कि वहाँ पे कट किया गया है। जो बैकग्राउंड है और जो आपका जो रियल इमेज है, जो मेन इमेज है, उसमें जो है एक बीच में एक जो है शैडो टाइप का आ जाए, तो उसके लिए जो है हम लोग क्या करते हैं, फेदर का हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फेदर हमने टू रखा। अच्छा, फेदर को यूज़ करने से पहले एक चीज़ और हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, थोड़ी सी मिस्टेक हुई है सिलेक्शन में, मैं इसको जूम कर लेता हूँ। जूम करके मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए जो सिलेक्शन है ये हमारे कॉलर से थोड़ा सा अंदर ले लिया है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक टूल है, ठीक है, सब्सट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन, इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे जो है हल्का सा मैं इसको सब्सट्रैक्ट करने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए अब जो हमारा यहाँ पे है ये सब्सट्रैक्ट हो चुका है, हल्का सा और यहाँ पे करेंगे, ये देखिए अब हमारा जो है पूरा सब्सट्रैक्ट हो चुका है। यहाँ पे भी हल्का सा हमें सब्सट्रैक्ट करने की ज़रूरत है। ये हमारा जो है अब पूरा जो है अच्छे तरीके से सब्सट्रैक्ट हो गया है। अब मैं इसको यहाँ से अल्ट और स्क्रॉल बटन दबा रहा हूँ तो ये छोटा हो रहा है। अब मैं यहाँ पे राइट क्लिक कर रहा हूँ, फीदर पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसका जो फीदर है वो टू रख रहा हूँ और यहाँ पे ओके कर दे रहा हूँ। उसके बाद में आपका जो यहाँ पे बैकग्राउंड होगा वो आप यहाँ पे डिसाइड कर लेंगे। बैकग्राउंड मैं यहाँ से ब्लू ले लेता हूँ, ओके करता हूँ, कंट्रोल और बैक स्पेस वाला बटन यूज़ करता हूँ। तो ये देखिए जो बैकग्राउंड है यहाँ पे चेंज हो चुका है। सिलेक्शन हटाने के लिए तो शॉर्टकट होता है कंट्रोल डी। अगर आप वैसे नहीं हटाना चाहते हैं तो राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा डिसलेक्ट का, इस पर क्लिक कर दीजिए तो जो सिलेक्शन है वो आपका यहाँ से हट जाएगा। तो इस तरीके से हमने क्या किया कि जो बैकग्राउंड है हमने चेंज कर दिया। अब मैं इसको क्रॉप करके आपको बताता हूँ क्रॉप कैसे करते हैं। यहाँ पे जो है आपको रखना है विड्थ एंड हाइट, यहाँ पे रखना है यहाँ पे टू पॉइंट नाइन और यहाँ पे रखना है थ्री पॉइंट नाइन और यहाँ पे आपको जो है पिक्सल नहीं रखना है, यहाँ पे सेंटीमीटर यहाँ पे रखना है, पिक्सल या सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको सी एम कर लेता हूँ, सी एम कर लेता हूँ सेंटीमीटर, और ये भी मैं इसको सी एम कर लेता हूँ सेंटीमीटर, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ तो ये जो इमेज है ये आपका क्रॉप हो गया। लेकिन क्रॉप करते समय आपको ध्यान क्या देना है कि जब भी आप इसको क्रॉप करेंगे तो आपको जो यहाँ पे शोल्डर है वो आपको बीच में रखना है, ठीक है। शोल्डर को हमेशा बीच में रखना है और सब कुछ करने के बाद में आप यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो ये जो है आपका जो इमेज है वो क्रॉप हो जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे फाइल में जाना है, न्यू पे जाना है और न्यू पे जाने के बाद में जो है यहाँ पे आप प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे उसके बाद में ए फोर का यहाँ पे एक आपको प्रीसेट आपको मिल जाएगा, जिसकी जो विड्थ है वो टू टेन है और जो हाइट है टू नाइन सेवन है। और ओरिएंटेशन हमें रखना है इसका पोर्ट्रेट रेजुलेशन थ्री हंड्रेड है ना। थ्री हंड्रेड यानी कि जो हायर रेजुलेशन होगा, क्योंकि जब आप प्रिंट करेंगे तो आपके जो पिक्चर्स हैं वो ब्लर नहीं होगा, तो जो सबसे से हायर रेजुलेशन होता है वो थ्री हंड्रेड होता है। तो मैं यहाँ पे थ्री हंड्रेड करके और इसका जो बैकग्राउंड है वाइट करके क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। तो ये देखिए जो ये है आपका यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे चूँकि हमने क्रॉप वाला साइज़ हमने रखा था तो यहाँ पे मैं इसका रेशियो उसको करके ओरिजिनल रेशियो में मैं इसको कर देता हूँ और क्रॉप वाले ऑप्शन को मैं यहाँ से हटा देता हूँ। ठीक है, अब मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे जो फोटो है इस फोटो को मैं मूव करके यहाँ पे लाने की कोशिश करता हूँ। तो ये मूव टूल है, इस मूव टूल को सिलेक्ट करने के लिए आपको वी बटन को प्रेस करना होता है या फिर आप कर्सर को यहाँ पे क्लिक भी कर देंगे तो ये टूल सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में इस वाले पिक्चर को आप माउस से क्लिक करके रखेंगे और ड्रैग करते हुए जो है आप इस पे ले आके छोड़ देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आपका पिक्चर यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद में आपको करना यह है, मैं थोड़ा सा इसको जूम कर देता हूँ। उसके बाद में करना आपको ये है कि आप जाएंगे एडिट में, स्ट्रोक में जाएंगे और यहाँ पे आपको सेंटर रखना है और जो इसका विड्थ है इसका टू पिक्सल रखना है और यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में आप देखेंगे, मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ, जो इसका जो आउटसाइड है उसमें जो है एक बॉर्डर आपको दिखाई देगा। ठीक है, तो ये जो बॉर्डर है जब आप प्रिंट करेंगे तो कटिंग करने में भी आपके लिए आसानी होगी। तो यहाँ पे मैंने ये चीज़ सेट कर दिया। अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पे व्यू में जाते हैं और व्यू में जाने के बाद में एक ऑप्शन मिलेगा रूलर का। इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल are, इसको क्लिक करके एक्टिव कर लेते हैं और यहाँ पे जो है हम एक मार्जिन को यहाँ पे सेट कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ से हमने लेफ़्ट के लिए ये वाला ले लिया और एक यहाँ पे राइट साइड के लिए भी हम यहाँ पे ले लेते हैं ताकि हमारा जो मार्जिन है वो प्रॉपर अच्छे से यहाँ पे पता रहे। ठीक है, अब मैं इस पिक्चर पे क्लिक करता हूँ, इसको यहाँ पे सेट कर देता हूँ। कीबोर्ड से अल्ट बटन को प्रेस करता हूँ और यहाँ पे जो है इस पिक्चर को सेट कर देता हूँ। फिर से अल्ट बटन को दबाया और क्लिक करके मैंने इसको यहाँ पे सेट कर दिया। ठीक है, तो अब आपको करना क्या है कि अल्ट बटन को प्रेस करना है और आप यहाँ पे पिक्चर को यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मैं अल्ट बटन प्रेस कर रहा हूँ और यहाँ पे पिक्चर को सेट कर रहा हूँ। तो इस तरीके से जो है हमने यहाँ पे one two three four five six six pictures को हमने यहाँ पे क्या किया, सेट कर दिया। अब मैं एक काम करता हूँ, मैं नहीं चाहता हूँ कि बार बार हमें जो है एक एक पिक्चर को ड्रैग करना पड़े। मैं चाह रहा हूँ कि जितने भी पिक्चर्स हैं एक ही बार में नीचे ड्रैग हो जाए। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ध्यान से अगर आप देखेंगे कि जितने हमने यहाँ पे अल्ट दबा के जो हमने कॉपी किया था वो यहाँ पे आपको लेयर्स में दिखाई देंगे। अब हमें करना ये होगा कि हमें जितने भी लेयर्स हमने बनाए हैं इन सभी लेयर्स को आपस में मर्ज करना पड़ेगा। तो मर्ज करने के लिए आपको क्या करना है, आपको इन सबको एक साथ सिलेक्ट कर लेना है। तो सिलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना है, पहला सिलेक्ट करना है सबसे ऊपर वाला, और शिफ्ट दबा के रखना है और नीचे वाले पे क्लिक कर देना है। तो ये देखिए सारे जो है एक बार में सिलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे कंट्रोल और ई बटन को प्रेस करना है, ठीक है। जैसे ही आप कंट्रोल ई बटन को प्रेस करेंगे तो जितने भी अलग-अलग लेयर्स थे वो क्या हो जाएंगे, एक साथ आपस में मर्ज हो जाएंगे। अब आप जब अल्ट बटन को प्रेस करके जब आप नीचे ड्रैग करेंगे तो आपको जो है अलग-अलग पिक्चर्स यहाँ पे नहीं लाने होंगे, एक ही बार में आप जो है सारे छः पिक्चर्स जो हैं एक साथ आप उसको मूव कर सकते हैं। अब आप जब अल्ट बटन दबा रहे हैं तो आपको अब एक साथ सारे पिक्चर्स आपको यहाँ पे मूव होते हुए दिख रहे हैं। तो मैं नीचे तक एक बार फिल करता हूँ और इसको हम एक्सपोर्ट करके भी दिखाएंगे कि किस तरीके से हम इसको एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए हमारा जो पिक्चर है यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे फाइल में जाएंगे। फाइल में जाने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको एक्सपोर्ट का, ठीक है ना। तो आप इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं जेपीजी में, पीएनजी में, या फिर आप पीडीएफ में भी इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप इसको पीडीएफ में करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आपको सेव एज करना पड़ेगा, लेकिन चूंकि अगर आप चाहते हैं कि किसी दूसरे फॉर्मेट में सेव करें तो यहाँ पे एक्सपोर्ट पे जाएंगे, एक्सपोर्ट एज पे जाएंगे और एक्सपोर्ट एज पे जाने के बाद में एक डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो रहा है। जैसे ही ओपन होगा तो आपको यहाँ पे इसका फॉर्मेट सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से जेपीजी कर देता हूँ और इसकी क्वालिटी हमसे पूछा जा रहा है तो हम इसको यहाँ से हाई क्वालिटी में कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट बटन जैसे ही आएगा तो यहाँ पे जो है डेस्कटॉप पे जाना है और डेस्कटॉप पे जाने के बाद में हमने एक यहाँ पे फोल्डर बना रखा है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम इसका नाम दे देंगे। नाम देने के बाद में इसको सेव कर देंगे, ठीक है। सेव हमारा ये पिक्चर हो चुका है। अब हम इसको ओपन करके देखेंगे तो ये देखिए ये फोल्डर है और इस फोल्डर में मैंने ये नाम डाल के सेव किया था passport size. मैं इसको यहाँ से डबल क्लिक करके ओपन करता हूँ। ओपन करके ये देखिए ये जो पिक्चर है आपका यहाँ पे पूरा अच्छे तरीके से सेव हो चुका है। और आप अगर इसको जूम करके भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमने जो यहाँ पे बॉर्डर्स वगैरह डाले थे इमेज के आउटसाइड में, वो आपको यहाँ पे प्रॉपर वे में दिख रहा है, ठीक है। अब कुछ और चीज़ें मैं बता देता हूँ। मैंने आप लोगों को कहा था कि अगर आप पिक्चर में कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, चूँकि मेरा पिक्चर ऑलरेडी पहले से मॉडिफाई किया हुआ था तो मैंने इसमें ज़्यादा कुछ मॉडिफाई किया नहीं है। अगर आपके पास में कुछ ऐसा कोई फ़ोटो है, ब्लर है, इमेज की क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो आप उसको किस तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे इमेज में जाना है। इमेज में जाने के बाद में यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा ऑटो टोन का, कंट्रास्ट का, कलर का। तो यहाँ पे जैसे ही आप ऑटो टोन का यूज़ करेंगे तो ये देखिए पिक्चर जो है आपका ऑटो टोन हो जाएगा। और इसी तरीके से आप इसका कंट्रास्ट भी सेट कर सकते हैं और इसी तरीके से आप इसका कलर भी ऑटो करके सेट कर सकते हैं। सब कुछ करने के बाद में अगर आपको लगता है फिर भी इसमें कुछ और चेंजेस करने हैं तो आप मैनुअल भी कर सकते हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट का, इस पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद में आप इसकी ब्राइटनेस को मैनुअली कम या ज़्यादा जितना रखना चाहते हैं आप उसको सेट कर सकते हैं और कंट्रास्ट भी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ठीक है, ओके करेंगे। उसके बाद में एक ऑप्शन, एक यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिलेगा कर्व्स का। इसका जो शॉर्टकट की है वो है control M. Control M button को जब आप प्रेस करेंगे तो इस तरीके से कर्व्स का पूरा डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप बीच में कहीं पे भी आप इसको क्लिक करके रखेंगे और इस तरीके से जो है इमेज की क्वालिटी को आप यहाँ पे रिड्यूस कर सकते हैं, इसकी क्वालिटी को हाई कर सकते हैं और इसमें जो कलर्स हैं इसमें भी आप करेक्शंस कर सकते हैं। तो जिस करेक्शंस में आपको बेटर लगे फ़िलहाल उसको सेट करके आप उसको ओके कर देंगे। ठीक है ना। तो ये आपको छोटी मोटी मैंने चीज़ें बताई। आने वाले जो ट्यूटोरियल्स होंगे उसमें मैं आप लोगों को इन डेप्थ में बताऊंगा कि किस तरीके से हम लोग कलर करेक्शन करते हैं, डार्क सर्कल को किस तरीके से रिमूव करते हैं, कोई पिंपल्स वगैरह है तो उसको किस तरीके से हटाते हैं, किस तरीके से जो है एक, एक, एक डार्क पिक्चर्स को किस तरीके से जो है हम इसको लाइट करते हैं। तो सारी चीज़ें जो है आने वाले क्लासेस में मैं आप लोग को डिटेल्स में बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों ने जाना कि किस तरीके से जो है हम एक passport size photo को बना सकते हैं, उसमें कलर करेक्शन किस तरीके से कर सकते हैं, उसका साइज़ हम लोग किस तरीके से रखते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, दोस्तों के इसमें शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियोस को अपलोड करूं आप तक वो नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।